C.I.E.T.N.C.E.R.T. दोरा प्रस्तुत है ये श्रिंखला गुन्चाए शायरी इस श्रिंखला के अंतरगत आईए सुनते हैं ये कारेकरम मीर तकी मीर मीर तकी मीर 1722 इसवी से 1810 इसवी तक मीर तकी मीर आगरे में पैदा हुए मीर की नौउम्री में उनके वालित का इंतिकाल हो गया फिर मीर देली आ गए और यहां तवील अर्से तक रहे यहां खान आर्जू की सोहबतों ने उनके जौके शेर और इल्म को तरकी दी और बहुत जल्द वो देली के नुमाया शोरा में गिने जाने लगे 1782 इसवी के करीब वो लखनव आए नवाब आसिफ दौला ने उनको हाथों हाथ लिया उनके जबाने से लेकर आज तक तमाम शोरा और नाकिदीन ने उनकी शायराना अजमत का इतराफ किया है उन्हें खुदा-ए सुखन कहा जाता है और आम दौर पर लोग उन्हें उर्दू का सबसे बड़ा शायर करार देते हैं अश्क आँखों में कब नहीं आता अश्क आँखों में कब नहीं आता गौर करने की बात मीर की शायरी फिक्र असलूब और फन के लिहासे मुनफरिद दरजा रखती है मीर अपने अशार में सहल और सादा जबान इस्तेमाल करते हैं लेकिन कभी कभी ऐसे अलफाज उनकी शायरी में आ जाते हैं जो अब मतरूख है मीर के कलाम में बयान की साद्गी के बावजूद सोजो गुदास और असर आफरीनी है मीर की बड़ाई इसमें है कि उन्होंने जिन्दगी के दूसरे पहलूँ को भी अपनी शायरी में उतनी ही खूबी से जगाती है जिस खूबी से वो रंजो गम की बात करते है मीर ने हर सिन्फे सुखन में तबा आजमाई की है लेकिन उनका असल मैदान गजल और मसनवी है उर्दो में उनका जखीम कुल्यात शाया हो चुका है मीर अपनी शायरी में लवजों को नए-नए रंग से इस्तिमाल करते हैं और अपने कलाम में नए-नए मानी पैदा करते हैं उनकी शायरी बजाहिर सादा है लेकिन इसमें फिक्र की गहराई है उनके शेर दिल को छूते हैं होश जाता नहीं रहा लेकिन जब गुआता है तब नहीं आता जब गुआता है तब नहीं आता अश्क आखों में कब नहीं आता ये गजल छोटी बहर में है और मीर की सादगी बयान का बहतरी नमूना है ये सहले मुमतना है और सहले मुमतना इस कलाम को कहते हैं जो बजाहिर बहुत आसान मालूम हो लेकिन जब उसका जवाब यानी इसकी तरह का कलाम लिखने बैठें तो जवाब मुम्किन ना हो सके गजल शायर मीर तकी मीर अश्क आखों में कब नहीं आता लोहू आता है जब नहीं आता होश जाता नहीं रहा लेकिन होश जाता नहीं रहा लेकिन जब वो आता है तब नहीं आता सब्र था एक मूनी से हिज्रा सब्र था एक मूनी से हिज्रा सो वो मुद्दस से अब नहीं आता सो वो मुद्दस से अब नहीं आता दिल से रुखसत हुई कोई खाहिश गर ये कुछ बे सबब नहीं आता जी में क्या क्या है अपने एहमदम पर सुखनता बेलब नहीं आता दूर बैठा गुबारे मीर इस से दूर बैठा गुबारे मीर इस से इश्क बिन ये अदब नहीं आता इश्क बिन ये अदब नहीं आता अश्क आगों में लवजो मानी अश्क आसू वो यहां बामानी महबूब लोहू लहू यानी खून मोनिस दोस्त दिल को तसली देने वाला हिज्रा जुदाई गिरिया आसू हमदम साथी सुखन बात गुबारे मीर मीर की खाक यानी मरकर खाक हो जाने के बाद मीर का जिस्म गुबार बनकर हवा में उड़ा है अमली काम उस्ताद की मदस से खजल को सही तलफुज और मुनासिब अदाईगी से पढ़िए सवालों के जवाब लिखिए सवाल नमबर एक शायर ने गिरिया आने का क्या सबब बताया है सवाल नमबर दो अश्क आँखों में कब नहीं आता लोहू आता है अश्क आँखों में कब नहीं आता लोहू आता है जब नहीं आता अश्क आँखों में कब नहीं आता मीर तक ही मीर अभी आप सुन रहे थे ये कारेकरम कलाकार, परवेश गोहर और शमाईला परवेश संगीतकार, हर्भजन सिंह गायन स्वर, मेघह दोन्यांकन, बटिलेंगलिंडो और शानुमुक्सीम, निर्माण सहयोग, तनुगुप्ता, निर्माण, निर्देशन तथा दोनिसंपादन, वंदिना अरिमर्दन, तथा प्रस्तुती, CIET, NCEERT, नई दिल्ली, भारत